Good morning students. In this lecture we are going to discuss chapter 3 that is coordinate geometry. हमें चैप्टर 3 में कोऑर्डिनेट जो ज्योमेट्री चैप्टर है उसको हमें इसमें सॉल्व करना है। चैप्टर क्या है इसका हमें इंट्रोडक्शन की वीडियो है ये कि इंट्रोडक्शन ऑफ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की इंट्रोडक्शन में क्या क्या है, जो, जो मतलब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से क्या क्या रिलेट करता है। इज दैट क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का इंट्रोडक्शन। सो, सबसे पहले आपको जानना होगा कि इसमें क्या होता है। हॉरिजॉन्टल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होती है, पहला टॉपिक तो आप जान लीजिए हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होती है। हॉरिजॉन्टल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन किस टाइप की लाइंस होती हैं, जैसे जो इस यह लाइन है यह कैसी है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन है। ओके, तो ज़ीरो वन टू थ्री और इस साइड रहेगा minus one minus two minus three, यह एक हॉरिजॉन्टल लाइन है। Now second vertical line, vertical line. अब वर्टिकल लाइंस क्या होती हैं, जैसे यह हो गई क्या एक वर्टिकल लाइन, तो वर्टिकल में यहाँ पर ज़ीरो, ऊपर रहेगा क्या वन टू थ्री और नीचे साइड रहेगा माइनस वन माइनस टू और minus three. Is that clear? यह हो गई हॉरिजॉन्टल लाइन, यह हो गई वर्टिकल लाइन। अब हमें इसमें सबसे जानने, जब जब इन दोनों को मिला दिया जाता है तो बनता है क्या कार्टेशियन सिस्टम। क्या बनता है थर्ड, इन दोनों को मिलाने के बाद बनता है क्या कार्टेशियन सिस्टम। अब कार्टेशियन सिस्टम में क्या क्या होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन को मिला दिया जाता है। तो अब हम इसको ड्रॉ करेंगे, जैसे ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई और ये एक यह हॉरिजॉन्टल हो गई और ये वाली वर्टिकल लाइन हो गई। इन दोनों को अपन ने ड्रॉ किया। अब ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर इसमें नंबर नंबरिंग कर देंगे हम। ये ज़ीरो अपन ने हॉरिजॉन्टल लाइन में साइड किया था, वन टू थ्री फोर और इस साइड क्या था minus one minus two minus three minus four. इसी प्रकार ऊपर plus one plus two plus three plus four और नीचे minus one minus two minus three और माइनस फोर। यह हो गया क्या आपका कार्टेशियन सिस्टम। अब इस सिस्टम में आपको सबसे पहले जानना ज़रूरी है कि जो यह ये वाला भाग कहलाता है ये, तो यह क्या कहलाता है फर्स्ट क्वाड्रेंट। क्या कहलाता है फर्स्ट क्वाड्रेंट। ओके, यहाँ पर यह कहलाएगा क्या second quadrant. Is that clear? और यहाँ पर यह कहलाएगा क्या थर्ड क्वाड्रेंट और ये कहलाएगा आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। आपको याद रखना है कि ये वाला भाग फर्स्ट क्वाड्रेंट या सेकंड क्वाड्रेंट या थर्ड क्वाड्रेंट एंड then ये फोर्थ क्वाड्रेंट। अब इन क्वाड्रेंट में आपको साइन कन्वर्जन याद रखना है कि जो भी फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो भी आप लेंगे, जितने भी आप पॉइंट लेंगे, बिंदु लेंगे, वह कैसे रहेंगे, दोनों प्लस के रहेंगे। दोनों रहेंगे कैसे, प्लस के। और इस वाले में रहेंगे माइनस के और प्लस के, मतलब पहला जो रहेगा वह माइनस का और सेकंड रहेगा प्लस का। थर्ड वाले में दोनों माइनस के और फोर्थ वाले में जो भी आप पॉइंट लेंगे वह पहला प्लस का रहेगा, सेकंड माइनस का रहेगा। Is that clear? अब आपको जानना है कि यह पॉइंट कैसे होते हैं। तो जैसे आप किसी भी पॉइंट को लेते हैं तो ऐसे लिखते हैं ना अपन एक्स वाई के फॉर्म में। तो यहाँ पर एक्स क्या है, वेयर एक्स क्या कहलाता है, एक एब्सिसा का, और वाई क्या है यहाँ पर, ऑर्डिनेट। एक्स हो गया आपका एब्सिसा, वाई हो गया आपका ऑर्डिनेट। अब और जैसे आप यदि अब हम लेंगे एक एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमें दर्शाना है टू थ्री के लिए आपको कार्टेशियन प्लेन में आपको शो करना है। क्वेश्चन आएगा कि टू थ्री को आप मतलब जो पॉइंट टू थ्री है इसको कार्टेशियन प्लेन में आपको शो करना है, तो आप कैसे करेंगे। आप देखिए यह क्या होता है आप जानते हैं, यह होता है एक्स और यह क्या होता है वाई। तो एक्स, एक्स क्या है, ये है एक्स, यहाँ पर प्लस में है एक्स तो प्लस वाला ये वाला एक्स होता है, तो एक्स में टू, तो ये वाला टू लेना है और वाई है थ्री, तो यहाँ पर थ्री वाई में ये रहा। तो आपको देखना है कि इन दोनों की जो सीध में जैसे टू और टू से आपको dead dash dead dash line करना है थ्री तक, जैसे ये थ्री है वाई का तो ये रहेगा थ्री, तो यहाँ पर इसको डेड डैश करना है, मतलब डेड डैश करके आपको ऐसे शो कर देना है, तो ऐसे तो ये आपका पॉइंट हो जाएगा। ये वाला जो पॉइंट बनेगा यह बनेगा क्या, टू थ्री, ये आपने कार्टेशियन प्लेन में आपने शो कर दिया। यदि आपको नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, जैसे आपको यहाँ पर करना है minus one minus one show, तो आपको एक्स में माइनस वन देखना है, सबसे पहले एक्स में माइनस वन ये है, फिर वाई में माइनस वन देखना है तो वाई में माइनस वन ये है, क्योंकि ये वाली लाइन एक्स होती है और ये वाली लाइन वाई वाई होती है। ओके, यह पूरा वाई एक्सेस होता है, एक्सेस बोलते हैं इसको, और यह होता है क्या, एक्स एक्सिस। Is that clear? और ये साइड यदि और, और नाम देना चाहे तो वाई, वाई डैश, और ये एक्स और यह एक्स डैश। अब देखिए आप एक्स में माइनस वन ये रहा और वाई में माइनस वन ये रहा, तो आपको इन दोनों को इस प्रकार से यहाँ तक जाना है डेड डैश लाइन करके, और यहाँ पे डेड डैश करके लाइन ये, तो ये जो पॉइंट बनेगा यह बनेगा क्या, माइनस वन और माइनस वन। तो यह था आपका introduction of Chapter 3 coordinate geometry. So dear students, यदि आपको इस चैप्टर से रिलेटेड अभी कोई भी आपको डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। नाउ इस यह चैप्टर का इंट्रोडक्शन था, यह आपको देखना कंपलसरी है, इससे आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वह क्लियर होंगे। इसके बाद हम एक्सरसाइज करवाएंगे जो एक्सरसाइज 3.1 होगी। ओके, इसके पहले ही हम चैप्टर नंबर फर्स्ट है, चैप्टर नंबर सेकंड हम टोटल कंप्लीट करवा चुके हैं। यदि उसकी वीडियोस आपने नहीं देखी हैं तो आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगी, आप उस प्ले लिस्ट से उस वीडियोस को देख सकते हैं। Is that clear? यदि आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप पूछ सकते हैं। Okay, thanks.